CCA की और वीडियोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं जहां कोई उच नीच ना हो जहां कोई भेद भाव ना हो आज मैं आपसे कह रहा हूँ अगर इस देख में इद्धर सम्मान की जिंदगी चाहिए और मानवता का राज अस्थापित कराना है तो अपने घरों में लिखतो कि हमें बेगम पुरा राजदाना ना बेगम का मतलब ह होता है बेना घर्डा राज्थ जहां किसी की जित्तगी में कोई गम कोई घुन्डा आक निकांसी देख पॉए 72 कि वाफ उपती फार बभिव होस्थे अगर कोई गुट्डा किरीब की द्रूपा उखनार के लिखना हो दिखे क्या तो मेरे काम में कुम है क्मी है मेरे काम मे बताओ कहानी अड़ता तुभारे लिए कहानी काहकोर क्या चाहिए मुझसे गरीबी में पैदा होगे गरीबी मरना जुन चैना क्योंके हम इंसान नहीं है क्या थोड़ी सी ताकत बढ़ा दो मुझे भान अगरवा लो लिखे कहता हूं फोन का कत्रा कत्रा भी आपके काम आएगा मेरी बात क्या आप है गुरुजी कब से अप यहां कितने दूनों से तबस्या किये क्या उपदेश रहा है अक्षली में इस गाउं में जो वैली गाउं है आज से एक साल पहले में यहां उपसित हुआ था तो यहां पे जो इस मंदी के प्रांगण में ने कुछ लोग जो तास पते खेलता देखा और लगभग जो काफी लोग जो दूते तो मैंने संकल विलिया वे इस गाउं का मुझे नसा मुक्त कराने का जो निश्चे ने ना कि लगभग इस गाउं के अंदर जो रविदाशी परिवार जो 130 परिवार बसते हैं और लगभग जो 42 परिवार परिवारों बिल्कु नसा छोड़कर स्रावादी की सोगंद लेकर करकर गुरु रविदाजी महाजी का सत्संग जो ग्रहन कर लिए वे सत्संगी परिवार ब इल्ला किया तो इन लोगों ने तपश्चा सपल करा दी 42 लोग इस गाउं के जो बिल्कुल नसामुक्त हो चुके अज एडुकेट चंशेकर को सांसद जी को यहां बलाने का क्या मकसद है उनको यह बुलाने का मकसद है कि वह नगीना से जब से सांसद बने हैं तो कही ना कह ही उनके स्वागत के प्रोग्राम लगा रखे हैं तो इस कुशी में के आज बवजन समाज का एक बेटा बाई जो है लोक सभा में पहुचा है और वो सब की आवाज उठाते हैं तो इसलिए उनको यहां पर बुलाना चाहिए महाराज जी के दिसान इर्देश के अनुसार ज क्यों सोचा इनका स्वागत करने का वैली गाउं में इसलिए सोचा क्यूंकि यहां पर यह बहुत पिछड़ा गाउं था और इसलिए यहां पर काफी मलब 10-12 साल से देख रहे थे गुरुजी कि इस गाउं में जो है इस्तिती सुधार पे नहीं थी पर जो नसे के कारण कही द्या सर्रूप से चलास पर 37 महाराज जी उन्हें जो यहीं परन लिया कि इसमें अगर खड़ी शधाक के जाए इन लोगों के लिए मैं में श नहीं आ इन लोगों को रुएक जवर रजल कर दो वे की एवप एवप अवर शब ख다न एक्यर रखियर एंट झाहँ अवरो कि रखर अप्यर भाल hकiges फर खिर से डवan कि प繼續 हुआ है गे भीalayo या रखना है या ठानि हम था भी उल्क विकली टीमै आज सरु पर्थम इस महान सर्संग में आप लोगों के आगरें पर मुझे यहां आने का मौका मिला मैं सबसे पहले इस गाओं के और इस छेत्र के जितने भी सम्मानित भाई बहन बड़े माएं तमाम जो पूरे छेत्र के लोग आए हैं मैंका बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ साथ साथ ससंग में आप यहां पहुँचे हैं तो एक जोड़दार जयकारा मेरे साथ लगाई है बोलिये संच रमणी सद्कुरु अविदाज महराजी की सद्कुरु अविदाज शक्ती बोलिये सद्कुरु समंदाज महराजी की और जितने भी संच और गुरु महापुरु से यहां बैठे हैं इनकी भी जोड़ जार जय लगाओ एक बार सभी संचों की सभी गुरुओं की जोक्टर बाबार सहाव अमेटकर मानिवर काशी राम सहाथ मानिवर दीना बावना वालमिकी सहाथ और अश्पेजली मातमा सतीजदाज जी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और सद्गुरु अविदाज जी महराज से प्रात्रा करता हूँ कि उनके संकल्प को फूरा करने की सब्ती सद्गुरु महराज उनको दे मैं एक नारा गुरु जी सतीजदाज जी के लिए भी आपसे अमीद करूँआ कि आप उस पे जोड़दार जैकारा लगाएंगे बोलिए गुरु सतीजदी महराज जी की अब मैं आपसे आगरे करूँगा कि आप मुझे सुनों बैठ जाओ पहले बैठने निदेता था कोई अब आप बैठना नहीं चाहता है क्या करें क्या करें जब आप लोग बैठने के सुनने की इज़्जदी नहीं समगते तो हम क्या करें हमारा दोस्त वाज मैं पुने आगरे करूँगा यह जो वॉलेंटर बीच में खड़े वैवस्तित करो मोलेंटर का मतलब होता है सिफाई जवान ज़िदा जिसके युद्धर को 성 अधान को निगात réfl़ होनी चाहिए वालेंटर अपने काम के पड़ती जिम्मधार होना चाहिए यह इसकी जिम्मधारी और इतने लोगों की णिम्ममधारी है आपी उपर मेरी भी तो मैं यहां मेरे साथ पहुंचे बुकाडिया जी हमारे जिले के अधेख जी भीमार्मी आजास समाज पर्टी के भाई नीटू जी भाई दीपक जी भाई हिमान सुई तमाम साथियों का मैं धन्यवाद करता हूँ और जिस कारण से आज हम लोग यहां इकठा हुए ससंग से अलावा एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी गुरु जी ने सतीह दाजी ने अपने कंदों पर उठाई है कि ये जेद्र नसा मुख फोग इस पे लंबे समय तक हमने काम किया जो लोग सराब बेचना बंद करवा दिया पुलिस से सिकायत करके तो लोग जेल चलेगे जेल से बाहर आए तो जिल लोगों ने सिकायत करवाई तो इनके साथ जगड़ा कर दिया तो फिर हमने त्ले किया कि इसको हम लोग नहीं छुटवा सकते यह जो चीजे जबस्ति से नहीं छुटेगी यह छुटेगी मन से और मन से सब छुटेगी जब कोई ग्यानी जब कोई गुरू जब कोई संथ इनको सही रास्ता दिखाए और मैं परतेक्स गवाँ हूं कि स्वामी समंदार्जी महाराज जी ने लाखों परिवारों को अंध आज वो हमारे बीच में नहीं हैं लेकिन उनके विचार उनका अशिरवाद मेरे जैसों पर और मुझ जैसे लाखों लोगों पर है मेरे आज भी आदे महाराज जी कोई सश्चंग ऐसा नहीं हुआ जहां गुरुजी ने मुझे फोन ना करवा और कह रहा हूं कि भाई समय से आ कुझ भार तो ऐसा हुआ जहासे उम्मीद मी नहीं दियाने की महां से मैं सश्चंग में पहुँच गया क्योंकि राद में कोह रहा ओता था शर्जियों अब आपके छेतर में सशंग हो रहा है और इस उम्मीद से हो रहा है कि बहुत सारे खरतों उन्होंने अंध्रिश्वास पाकरगवाद और नसे से मुक्ति प्राथ कर लिए बहुत सारे बाकित मैं उनकी बात को अपनी बात के साथ जोड़ते हैं आपसे अपील करता हूँ कि वास्तिक्ता में अगर इस जीवन के असली सुख को जीना चाहते हो तो बुराईयों को छोड़ो गुरुजी के रास्ते पे चलो सत्गुरु महराज के रास्ते पे आगे बढ़ो और जो उनका को तो जीवन का सब्ना मानों और मैं तो लगातार पर्लरेमेंट में मैंने कहा आपने सुना होगा मैंने पर्लरेमेंट में यह बात कही जब मैंने अपनी बात को रखना सुरू किया तो मैंने कहा básicamente 600 साल पहले भारत को नहीं मिन पूरी दुनिया को गर सबसे अच्छा लोगत पर्लियम्मेंट में अमर हो गया और और तक पर्लीमेंट है भारत की तब तक पर्लेमेंट के पन्नों के सुनेर अक्षणों में लिघा रहेगा कि दुनिया में सबसे अच्छा कि मानवता का दर्स और गज़र ऐए तो रहदा दिया इसोप्तों के फिरशymphाण आप लोगों ने दी आपने मुझे आश्रवात दिया आपने मेरा सयोग किया आपके जिलों के लोगों ने जाके महां मैनत की आपके परियास से मुझे वहां जीत हासिल लुए और उस जीत के कारण आज आपकी जो वाद सड़कों पे थी 10-12 साल से वह पार्लेमेंट में हैं औ इस भाइज भाइज घंटे काम करता हूं बिना रुक है कभी जिम्मत नहीं आघ़ता है और कभी किसी चीज़ से नहीं घबराता इंगा और आप ने देखा विए कहीं नहीं जाता मैं किसी से कुछ मांगने के लिए मैं जाता हूँ तो बस उनके चर्णों में और उनसे आशिवात मांगने के लिए और साथ-साथ ये संकल्फ करने की कि हम आपके मिचारों में खड़े रहेंगे मेरी बात कर अब गोर करना 600 साल पहले सद्गुर्जी ने दर्शन दिया से कहा कि जाओ डिवारों पर लिख दो कि हम इस देश के साशक बनेंगे गर लोगागे कि बाबा साहब कैसी बात तक रही है तो घर था की नहीं तो बाबा साब बेट करने का हम बराबर का दिखार दे आठीक है तुम पे घर भी होगा तुम पे बंगले भी होंगे तुम पे गाड़े घोडे तमाम शॉद रहाड़र नहों गताशल Speaker होगे लेकिन अब फिर बात सुनों सक्तुर रविदाद रहे फक्स जब ये बात 600 साल पहले उन्होंने कही लोगों ने उनकी मजाग बनाई कि बताओ कैसी बात करें रविदाद राज तंत्रे राजा माराजा राज करें ऐसा कैसे हो सकता है उन्होंने कहा कि राज ऐसा होना चाहिए कि जहां कोई छोटा बड़ा ना हो जहां कोई उच नीच ना हो जहां कोई भेद भाव ना हो जहां कोई बहुत अमीर ना हो और जहां कोई बहुत गरीब ना हो जहां किसी बेहन बेटी का अप्मान ना हो जहां किसी गरीब क के लिए कपड़े की और सर्डगने के लिए चच की दिक्कद ना हो जा कोई भूका ना सोए जा कोई प्यासाना सोए सब लोग पराबर हों और सब लोग इज़त समान की जिंदगी पराप्त करें ऐसा दर्शन ऐसा विचार पूरी दुनिया के ध्यास में किसी भी धरंके किसी अपने गुरू शंत मापुरूस ने 600 साल पहले नहीं दिया नहीं दिया जो बने इसो निर्भशे लेकिन अपने अपने की बाद पे पहरा नहीं धी और जो कुम अपने महां पुर्सों के बाद पे पहरा नहीं देती उसका भविश्य होता है आज हम यह सब्स्राइब और मुझे लगता है कि उसका भविश्य अच्छा नहीं होत Demi अगर भविस से अच्छा होता तो आज भी देश में लाखो क्रोडों लोग रोटी कपड़ा मकान के महताज नहीं होता अगर भविस से अच्छा होता यह आपके सामने है और मैं आई आपसे कह रहा हूं जितना जल्दी हो अपने घरों की दिवारों पे लिख दो कि हमें बेग क्या का गुरू झी कि गुरू जी कैसी बाते कर रहे है भाव ह साब कैसी बाते कर रहे है हम कहां सासत बन जाएंगे उन्होंटा का आपको देएज़े जो राजा महाराजा खुद को कहते हैं वो भी आएंगे ऐसा जिकार भावा साम देखे गए आज मैं आपसे कह रहा हूँ अगर इस देख में इत्जर सम्मान की जिंदगी चाहिए और मानवता का राज अस्थापित कराना है तो अपने घरों में लिख दो कि हमें बेगम पुरा राज दाना है बेगम का मतलब होता है बीना गम का राज जहां किसी की जिंदगी में कोई गम अभी मैं ये कहना नहीं चाहिए लेकिन अपने दिल की फीड़ा बता रहा हूँ यहीं बराबर में आते हैं मुझे एक बंतेजी मिले हमारे साती है वो किसी गाउं से गुजर रहे थे पंच्शील का जंडा लगाया था तो कुछ मुर्क लोगों ने रोक के जंडा पाड़ दिया और मारपीट की उनके साथ हाथ तोड़ दिया उनके पुलिस बिचारी सत्ता क्या के मजबूर है तो और डॉक्टर भी सराप ये बैठा था उन्होंने जैसा बताया और डॉक्टर ने भी कहते हैं कुछ नहीं हुआ कुछ नहीं हुआ दूसरे अस्पिटल गए तो पुलस्तर करा विचारों ने आ तो जब वो विचारे जाते हैं तो ये समझाते हैं सबको कि भाई भगवान बुद्ध के रास्ते पर चलो अगर आप पे कोई जुल्ब होगा तो पूरी दुनिया में रहने वाली बहुत कुल्टर आपके लिए वाज उठाएंगी मैंने बंते जी पुछा किसने वाज उठाई बंते जी बोलें नहीं करी तो मैंने इस बात को समझे लो कि जिनका राज होता एंउनीका ध्रम होता है कि पहले राजकाज लाओ इस दिन राजकाज आ जयगा और दिन आपके ध्हरम का ज्ढड़ा भी बुलंद हो जाएगा अपूरी दुनिया में मेरी बातकова भी याद रखे और जिनका राजकाज नहीं होता आपके दिल पे गवाई रपके बताना सब पढ़े लिखे जिम्मदान लोग बैठे हैं और इधर भी पढ़े लिखे लोग बैठे हैं जिन गाओं में सद्गुर्य उदाजी महाराज की सोबा यात्रा नहीं निकलती है अगर वो निकालने के जाते हैं कहने के लिए कि निकालना चाहते हैं तो क्या कहते हैं पुलिस क्या कहते हैं बताओ हम बताते हैं क्या कहते हैं नहीं प्रंपराणी लागू होगी जिस गाओं में नहीं निकलती थी उस गाओं में नहीं निकलती थी उस गाओं में नहीं निकलती है तो यानि के जि म्मिल जाएंगे किकी राजखा जाएगा बुच्चों को रोजगार भी मिलेगा राजखा जा जायेगा तो आप 83 ठर भी ये पो हमें का लुप आप जिस aan वाचता है कि किसको क्या देक और ओर रॉच्थान है और बहन बेटियों को सब्दान मिलेगा कुई घूंड़ credentials तेक मादमा हूं मेरा मन भी करता है कि मैं आपकी तरह आपके रास्ते में चल परूँ लेकिन मेरे कंदों पर जिम्मेदारी ही बहुते हैं आप ये काम कर रहे हूं कि आज जिनको जुल्प करके सताय जा रहा है वो इस देश की बड़ी-बड़ी पुर्चुर पे बैठे होंगे और उनको 21 सर्मान की जितागी मिलेगी राजकाज आएगा तो कुट्री दोग लेंगे महिलाओ को घरों में रुजगार मिलेगा राजकाज आएगा तो सर पे इंटे नहीं उठानी पड़ेगी राजकाज आएगा तो कॉल्पे भटो पे काम नहीं करना पड़ेगा किसी बहपनि बेटी का मान नहीं होगा आपको याद होगा हिए बागपत में एक महिनाری बीटा एक सार नहीं बीता एक जांते लोग जांते हो निए जांते हो डर्थ को कि जब एक वच्ची को लूपote काम करने गुछ दिए उसको कोलू बैठे वो लोग अपनी धरों में पढ़के सोगे आज आपका बेटा आज आपका भाई हिम्मत करके लड़ रहा है बताओ मदद करोगे नी करोगे बताओ क्या तो मेरे काम में कमी बताओ कोई कमी है मेरे काम में बताओ कहानी अड़ता तुभारे लिए कहानी का और क्या चाहिए मुझसे हर लड़ाई लड़ता हूँ दिल्ली का टूटावा गुरू घरो बताओ छासर दिन जेल काटी नहीं काटी आप बताओ लाठया खाई नहीं खाई पुलिस की बताओ शाहरनपुर में जब धुल्म और सोला मेंने जेल काटी नहीं काटी बताओ मेरी अपनी लड़ाई थी क्या कोई एक लड़ाई बताओ मेरी अपनी और जितनी उमनिर से ज़्यादा मुकदमे मेरे उपर एक लड़ाई मेरे अपनी नहीं एक लड़ाई मेरे अपनी सारी लड़ाई समाज की है और इसलिए लड़ाई है क्योंकि अपने लोगों पे गरीबों पे कंजोरों पे किसानों पे जुल्म होते नहीं देख सकता हूँ मैं भी आँख बंद करसकता हूँ लेकिन अगर मैं ने आँख बंद की तो जो आज़के बाहर लगी थे वो घर के अंदर आ जाएगी मेरी बात को आप खार रखना जिस बात को भून बन जाना जो मैं कहरा है आज़के अब तो उनको पता लगगा मढगरीपूर में बताओ गुन्दागर्दी किया नहीं कि बताओ आपके साथ बताओ मेरट के रसूलपूर में गुन्दागर्दी किया नहीं कि तब कह रहा हूं ये तब है जो उनको पताए कि इनका लड़ने वाला है इनका लड़ाकू मगर फिर कह रहा हूं थोड़ी सी ताकत बढ़ा दो मुझे फ़र्णगर वालो लिखे कहता हूं खोन का कत्रा कत्रा भी आपके काम आएगा मेरी बात को आप आदमी पेट के लिए जीता है पेट के लिए चार्चर गोली खाई है कभी पीशे पुलट के लिए देखा बताओ गोली खाके डरा के कभी आदमी सब पेट के लिए करता है ये पेट भी आपका सब कुछ आपका आपके सहारे हो लेकिन वजन दे कह रहा हूँ मेरी माए मैंने बैठी है सस्टक में खड़े होके जूट नहीं बोलता हूँ है इदियात गवा है कि मैंने जूट नहीं बोला जब तक मेरे शरीर में लहू का आखरी कत्रा है और आखरी सांस है मैं आपके आँसू पोचने के लिए लड़ता रहूँगा पेरी बात को आप याद रखेंगा अब फिर कह रहा हूँ ये माएं बैठी है कब तक इस देश में जूम जाती सहती रहोगी क्या गरीबी में पैदा होके गरीबी में मरने के लिए पैदा हुई हो एक दुनिया में आप बताओ कितनी महिलाओं ने हवाई जाइज में सफर किया बताओ कितनी ने हेलिकॉप्ट और जुल्म छेनां क्योंकि हम इंसान नहीं है कि हमें पैदा क्रेंणे वाली मांको और दर्द भी होता है मरे जयुक्त क्याता है वे तक हमयं पछसैंकरिकर ना काम जाए तो मेरा नाम चंचे का राजात नहीं मेरी बात को अभी आदागे जितिन आप मेरे साथ खड़े हो गए परदान से लेके प्रदान मंत्री तक जिसकी बनने की इच्छा होगी वह आपको सुबह आके नमस्कार क्या करेगा जैभीम क्या करेगा मेरी बात को अभी आदे अपने गाउं से लेके माज़ करें और मैं महाराज जी का धन्यवाद करता हूँ गद और गोड़ों में बहुत कम फरक होता है नाल खुआने से गदे गोड़े नहीं हो जाते हैं गोड़े गोड़े होते हैं गदे गदे होते हैं मैं महाराज जी का उनसे आगरे गरुमा की अब वो इस तब्रस्या को त्याल है आपके पैरों में सूजन आगी है मैंने मात्मा सतीहजाज जी के मुझे जो बात आद तक सुनी हैं मैं आपको सच कह रहा हूँ वो सारी बात सच साबित हुई है सद्गुर्जी का एशा आशिरवाद अनके उपर है कि इनकी कही बात पत्थर की लखिर जैसी हो जाती है सब्सक्राइन से कहना चाहता हूँ आपका जीवन हमारे लिए मुल्य है बहुत कम ऐसे संद्गुरु होते हैं जिनकी बार्णी में महापुर्सों का आशिरवाद होता है आप ये काम मत करों दिरे दिरे छुड़ जाएगा समाज से नसा भी छुड़ जाएगा लेकिन अगर आपको कुछ हो गया तो हम फिर कहां जाएं ऐसा मत करों आप बढ़िया स्कूल चला के समाज को जागरू करने काम कर रहे हो मेरे आप से आगर है हम सब लोग आपके बच आपको आपको यादे दो प्रेल दो जार ठारा अंदोलर हुआ मैं चेल में था तो मैंने जब जुल्म हुआ तो हम क्या करें दर तकलीफ हुई चेल से कुछ नहीं काम ने मैंने भूबरताल शुरू कर दी आट दिन होके मुझे भूखे प्यासे रहते मेरे बड़े भाई सा तो तुम बहुत विद्वान व्यक्ति हो तुम तो बड़े मुर्ख आत्मी तो मैंने का कैसे जी बोले कि जो काम सरकार चाहती की आदमी मर जाए और तुम खुदी भूखे प्यासे रहे के मरना चाहरे हो तो जब अगर तुम्हें कोई मारेगा तो किसी को सजा होगी और प्यासे रहके कोई लड़ाई नहीं जीती है खापी के लड़ाई जीती है तो हमने का फिर कहें तोरी लाए घर से रोटी खाओ बढ़िया और जल्दी जेल से बार आ जाओ फिर आके समाज की लड़ाई लड़ो इसलिए महाराज जी कह रहा हूँ आप स्वस्त रहोगे तो ह आपसे प ningún कब्या grew करता हूं वजे काम है मेरी मजूरिया है कुछ ऑकेला अदमी हूं जिसकी सब सुनते हैं और किसी की सुनते ही कहीं शनता हो पर दो इन पर पर पास जाकर बैठा कर रहा हूं पर बहुत अनवाव है उनके पास ज्यान है उन्होंने अपना जीवन समाज के नाम समर्पित करते हैं ना उनको कोई शुक्त है कुछ निये वो हमारे लिए जीरे हमें उनके पास जाना चाहिए उनसे अच्छी बातें सीखने उनसे किसी कोई विशे है उन पर चर्चा करने चाहिए और मैं आपसे भी कह रहा है वहाँ जोड़के बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा सभी का इसलिए धन्यवाद करूँगा क्योंकि उनकी वज़े से यह आयजन जुके नहीं पागपत के लोग पूँच पकड़के फड़े रहे हैं और क्या होगा बागपत तो एधियासिक सर्जमी है बागपत के लोग तो मजबूत लोग है फिर तू जुकरे वबढ़तों है करांती प्यादा करो और नहीं कर सकते तो हमें का हो देख हम करके दिखाए जूचिता कर रहे हैं बागपत हमसे दूर थुड़े हैं नई योगन याए तो बताना नई योगी रिपोर्ट और नई योगी कारवे तो में बताना महीं डेटा डाल नेंगे बागपत में आके हमसे दिल्ली दूर थुड़े हैं प्राएँ मैं धन्यवाद करूगा हमारी वोलिंटर बहने जो हैं बहन नीशा, बहन कोमल, बहन कसिज, बहन छोटी, बहन अम्रीता, बहन सोनम, मनीशा, रोहनी, रितू, सिवानी, चंदा, दीना, दिव्या, नीशा, राधिका, रोना, परमीला, कवीता और नीशा दो हैं, इसलिए नीशा के आगे इन्होंने दो तिन लिखा है, तीन है, तीन होगी, अच्छा सुरू में भी नीशा ही, तो नीशा एक, दो, तीन, ठीक है, तीनों बहनों को धन्यवाद, ये जो हमारे युवा हैं वोलिंटर फोर्स में, धर्मेंदर जी, सचिन भाई, सूरज भाई, बादल भाई, सतनाम जी, सोनु भाई, रोहन, धोनी, अंकुल, सचिन मोरिय, मोनू, मिचाल, रवी, भारत परताप, आकास जी, रितिद, विकास, सुमं पर्दीप, कोशिक, कोशिक, ससी, प्रविन, और जो इस गाउं से बाहर के लोग विवस्था में लगे नवीन, तीकंबोध, रवी प्रकास, सरवन जाटाव, कमल कान, सरपज समराट, दीपक गोतम, पवन गोतम, विक्रांत कुमार, पुरु कुमार, सावन बोध, राजन, और हमारे भीमारणी के जिलादेक्स, और आजाज समाज पार्टी के मान जिलादेक्स, इन सब का इसलिए धन्यवाद आपको याद होगा, हातरस में एक ससंग में भगदर मची है, और बहुत लोग की जान गई है, अगर वैवस्ता नहीं होगी, तो कोई भी घटना कट सकते हैं, इसलिए वोलेंटरों की जिम्मेदारी बहुत इंपोर्टेट है, और वोलेंटरों की जिम् समझ रहे हैं, यह आजाती ही भी ने मुलाई, ठीक है, गुरु के विचारों में सब कुछ है, सरीम तो एक न एक दिन त्यार करके पूरा होना, विचारों में महापुर्शों के विचारों पे चलो, ठीक है, और जो बहने पढ़ रही हैं पढ़ाई करो, हम मेनत कर रहे हैं, सद्गुर्जी के आशिरवास से आगे पढ़ेंगे, फिर नोकुरी देंगे आप लोग के चिंदा मुलाई करों, अच्छे से पढ़ाई करों, चिंदा मत तरों घगराओना, और जो नोगेवान हमारे पढ़ाई कर रहे हैं, उनसे भी कह रहा हूं, बहुत दूर नहीं लग नो, तीन साल की बाद है, आप याद रहना, तीन साल में हम भी एड़ी चोटी का जोड लगा देंगे, गली-गली घुमेंगे, आप मन पका रखना, तीन साल वाजनी ताकत वनेगी, कि रोजगार के लिए हाथ नहीं फैलाना पड़ेगा, मेरा वादा इस बात को आप लिक और यह जिन्दाबाद के साथ-साथ मैनत भी करो, मैं मादमा जी से और सभी गुर्वों से यह अपील करूँगा, कि आप मुझे जाने के जाद दो मेरे पास बहुत सारे का, और मैं सद्धूर महराज से यह प्रात्रा करूँगा कि आपको सद्धूर ने तरगाईउ करें, और आपका आशिलास समाल लेंटर, अपने अपने जिम्हदारी समाल लें, भाई एक जान कारी मुझे आपको देनी, कुछ लोगों को गलत हैं, वो कहते हैं, भाई आपने चमार रेजिमेंट की मांग क्यों कर दी, ऐसे तो जातियों की रेजिमेंट बन जाएगी, यह हो जा और यह 1942 में बनी है, 40 से 42 के बीच में, और 46 में उसको खतम किया गया है, वो बहुत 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 रेजिमेंट थी, उसका इत्यास पड़ो, मैं तो सिर्फ उसको बहाल करने की मांग कर रहा हूँ, मैं सिर्फ यह चाहता हूँ कि उस रेजिमेंट को बहाल करके हमारे नوجवा को देश की सेवा करने का मोका दिया जाए, हम बताएंगे कि हमसे इमानदार देश के लिए हमसे बहादूर कोई नहीं, इसलिए मैंने मांग की है, इसलिए पढ़ लो, मैं कोई हवाई मांग नहीं कर रहा हूँ, मैं इतियासिक मांग कर रहा हूँ, सरकार कहते हैं कि हम अंग पोज के खिलाब लड़ने से इसलिए मैं आपसे आगरे करूगा आप भी पढ़ा करो कोई सवाल करें उसको जवाब दिया करो अपना इदियाद पड़ो इदियाद पड़ो के सब समझ आ जाएगा समझे लूझे लगड़े लोग नहीं है हम लोग हमारा इदियाद से हम अपने पैरों पखड़ें बहुत लंबे समय से वो अलग बात है कि हम फिट शित के इतना प्रेशान होके जुल्म सहके भी हमने मैं आपका संब्सक्राइब करता हूं लेकिन वह मुकुट महापुर्षों के लिए और संगर्सी लादमी मेरा काम मुकूट पहन के राजा पना नहीं अंचे एगा काम करने दो मुझे फोटो वोटो से फुरसत दिया करो थोड़ी सी अगर फोटो से फुरसत दो गे तो ज्यादा काम करके दिखाऊंगा तो मेरा बहुत सारा समय फोटो में ले जाते हो यही समय है यह काम करने दो देखो 10 साल किजने अच्छे हो जाएंगे और पुलिस के अगली बार और तयाली करके उठांगा कि स्टेट इशू पर कैसे बोलते हैं यह भी कर दूमा काम लेकिन मैं आपको भगवान मात के आता है आप भी नयाय करने की कोशिश क्या करें उसको एसास मना चाहिए कि आप जिस उम्मीद लेके आपके पास है आप उस पर खर उतर ग कर सुर्साम है कर दो बार कामान खर भगान।